नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना हुमियोपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बाद फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे कान के विशय में कान में कोई भी समस्या होती है तो एक तकलीफ होती है और आपको एक E&T डॉक्टर पास तुरन जाना पड़ता है वो जाना ठीक है लेकिन हम आपको एक कान की बहुत कॉमन समस्या होती जिससे तीन-चार सिम्टम प्रियेट होते हैं ते उस डिजीज से अब गटकर आएंगे उसको ठीक करने की दसकारगर हों-पेटिक दवायें बताएंगे वहाँ सिम्टम है वहाँ डिजीज है मीनियर्स डिजीज या मैनस डिजीज यहाँ डिजीज आज कल बहुत common डिजीज है जिससे कि आप परिशान होते हैं यहाँ होने पर आपको चक्कर आने लगते हैं आपको कान में आवाजे सुकाई देने लगती हैं हम आपको बताएंगे माइनस डिजीज को ठीक करने की दसकार कर होमियोपेटिक दवाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैं माइनस डिजीज होता क्या है माइनस डिजीज साथियों आपका इनर इयर कान का जो सबसे अंदूनी हिस्सा होता है या उसका डिजीज होता है जब आपके कान के जो इनर मोस्ट इयर होता है उसमें फ्लूइट सिक्रीट होता है और वहाँ फ्लूइट जो आपके नॉर्मल येर की फंक्शनियर उसके जो सिगनल होते हैं वहाँ ब्रेन तक लाने में अवरोध पैदा करता है तब ही आपको ये माइनर डिजीज होता है इसमें आपको चक्कर आते हैं इसमें आपको आवादे सुनाई देती हैं तो ब्रॉडली यहाँ ही सिंटम्स दो माइनर डिजीज में में पाए जाते हैं लेकिन हम आपको इसका पूरे सिंटम्स बताते हैं इसके सिंटम्स के साथ ही हो बात कर लेते हैं सिंटम्स साथ ही हो माइनर डिजीज के आपको कान में बजिंग और हमिंग होना आपको vertigo होना यहाँ vertigo आपको थोड़ी देर के लिए भी हो सकता है थोड़े वक्त बात भी हो सकता है बहुत लंबे वक्त बात भी हो सकता है लेकिन यह एक special तरह का vertigo होता है जिसमें आपको लगता है spinning चक्कर खात प्याद इस तरह की जो spinning होती है यहाँ minus disease के vertigo की characteristic होती है यहाँ symptom उसका characteristic होता है साथ मैं आपको जैसामने बताया हमिंग हो सकती है आवाजें आ सकती है आपके कान में और इस तरह की जख्लीफें हो सकती है इसके कारण की बात कर लेते हैं साथियों minus disease का exact कारण unknown है लेकिन डॉक्टर उसको इस पास से जो होते हैं कि आपका जो inner most ear होता है उसमें fluid secret होने लगता है जो labyrinth होता है labyrinth आपके hearing organs को hold करता है जब इसमें fluid secret होने लगता है तो यहाँ जो है आपके normal जो signal की processing है आपके inner ear के signal को brain तक पहुचाने की processing है उसको वहाँ रोकता है उसको वहाँ नहीं होने लेता है तो इस कारण जब यह signal obstruct होते हैं तभी आपको चक्कर आते हैं और तभी आपको आवाजें हमिंग सुनाई देती है तो fluid का secret होना आपके inner most ear या नहीं labyrinth में यहाँ ही cause है minor disease का हम आपको बताते हैं साथियों minor disease को ठीक करने की दसकारगर homeopathic दवाएं उससे पहले साथियों में बता दे यहाँ आपकी जानकारी के लिए वीडियो है कोई भी दवा बिना कुसल्चिक सक्से पूछे ना लें क्योंकि हर दवा के effects और side effects दोनों होते हैं चलते हैं साथियों बताते हैं आपको 10 कारगर homeopathic दवाएं जो आपकी minor disease को ठीक करने में सायक हो सकती है साथियों एक बहुत common condition होती है आपको जब मीमियस disease होता है उसमें कान की एक बड़ी common इस्थिती होती है वह होती कान में घंटियां बज रही है आवाजें आती हैं और आवाजों में भी घंटियां बजने की आवाज आती है अगर यह इस्थिती है और आपको minor disease है तो इसको ठीक करने के हुमियोपैथी है बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है चिनिनम सल्फुरिकम आप चिनिनम सल्फ 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उसे स्थिती मिले सकते है कि जब आपको पार्शल हैरिंग लॉस हो रहा हो और आपके कान में घंटियों की आवाज आ रही हो आप इस दवा को लें आपका यह रिंगिंग की आवाज भी खतम हो जाएगी और आपका माइनस डिजीज भी ठीक होने लगेगा फिर एक दवा आती है साथियों जिसमें की इस्थिती आती है जिसमें की आपको चलने से आराम मिलता है याई आपका चक्कर खतम हो जाता है मेनियर डिजीज और बैठे रहने से जाता चक्कर आता है अगर यहाँ इस्थिती आप में है तो इसको ठीक करने के हुमें पहती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है रोडोडेंडरॉन ट्राइसिंतिम्नुम रोडोडेंडरॉन थर्टी पावर में दो दो भून दिन में तीन बार आप ले सकते हैं जब आपको जरा भी चलते हों तो आराम मिलता हो वर्टाइगो में मीनियस डिजीज होने पर और जब बैट जाते हो तो चक्कर बढ़ जाते हो या सिम्टम अगर आप में है तो आप रोडोडेंडरॉन थर्टी पावर में दो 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 भून दिन में तीन बार ले लें आपका बटाइगो भी खतम हो जाएगा और आपका माइनस डिजीज भी ठीक हो जाएगा फिर साथियों बड़ी कॉमन इस्तिती है माइनस डिजीज की चक्कर आने लगता है आपको माइनस डिजीज दॉक्टर ने बताया है और आपको चक्कर आने लगा है होमियोपैथी में इस चक्कर को रोकने और माइनस डिजीज को ठीक करने की बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है कॉनियम मैकुलेटम, आप कॉनियम मैक 30 पावर में दो दो उन दिन में 3 बाल ले ले, आप देखेंगे कि आपका जो बटाईगों की स्थिति है यहाँ भी खतम हो गई, और आपका माइनस डिजीज में ठीक होने लगा, फिर साथी में एक स्थिति आती कि ए प्रस्प्रेश्मिट के फासले पर विकली ले ले ले, अगर आपको लेफ साइड़ वटाईगों हो रहा है, यानि बाई तरफ आप मूप करते तो वटाईगों होता है, बाया कान आपके बंद है और बाया कान में ही पार्शल हेरिंग यॉस है, उसे स्थिति को ठीक करने की तो मेंनस डीजीज को ठीक करने की बहुत कारगर दवा आयोडम है, इसको आप विकली लेकर लाप्राप्त कर सकते हैं, फिर साथी में किस्थिति आती है मैनस डीजीज में चकर आना और साथ में डीजीनेस होना, डीजीनेस का मतलब है कि जहां चलना है वहीं गिर पड़े, चक्कर आया और एक कमजोरी आई और गिर पड़े तो अगर यह डिजीनेस वाली डिजीनेस ट्रावजीनेस हो और आपके माइनस डिजीज हो तो उसको ठीट करने के हुमियोपेथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है जलसीमियम से मीपरवाईना जलसीमियम 30 दो द को प्यास काम लगती है पानी पीने का बिलकुल मन नहीं करता तो आपकी ड्रग अवदा चॉइस जलसीमियम है यहां दबा लेके आप अपने मीनियर्स डिजीज को ठीक कर सकते हैं फिर यह कि सित्थी आती है साथ यह मीनियर्स डिजीज में कि आप आख बंद करके नहीं रह कालेडियन थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आपका आया जो जरा भी आपको बंद करने के बाद चक्कर आने वाली इस्तितिया खतम हो जाएगी और आप नॉर्मली अपनी फंक्शनिंग कर पाएंगे फिर साथियों बहुत कॉमन इस्तितिया आती है मीनियर् साथियों उसके हुमिंपैथी में बहुत करणार दबा कार है औरी दबा का नाम है चीनो खूलियम याल मीनिशिय ने कम और किसे सब्सक्राइillar भीर्ट करने की यहां ने केम मैन जबा किटी आपकी एक जानी सब्सक्राइब चखत आगे और में लें तेन बार किनमे कान में मीजिकल आजे हैं आती हो गांए बझाने टाइब की आगे आती हूं आपको चक्कर आता हो, आपको partial hearing loss हो रहा हो और आपको उकाई, nausea feel होता हो इन सारी स्थितियों को ठीक करने की एक दबा है फिर एक स्थितियों आदिये साथियों, मिनियस डिजीज की आपको मिनियस डिजीज है आपको कुछ भी खाने पे चकर आने लगा आगर याई स्थितिय आप में हो कि आप कुछ भी थोड़ा भी खाते हैं और फिर आपको वठाइगो आने लगता है, चकर आने लगता है तो उसे सिती को ठीक करने के और मिनियस्ट डिजीज को क्योर करने की बहुत कारगर दबाहों पैथी में सिलीनियम है आप सिलीनियम 32 दो गून दिन में तीन बार ले ले आपका वाटाईगों भी खतम हो जाएगा और यह जो खाने के बाद आपको वीकने सो चक्कर आ रहे हैं यहां खतम होगे और आपका मिनियस्ट डिजीज भी ठीक होगा एक सिस्टाइन के साथियोह, मानश डिजीज में कि जब आपको बहुत तेज आवाज हैं उनाई पड़ रही हैं तो अगर आपको लॉड्ग नौसि आ रही हैं बहुत ते आवाज में खतम हो जाएंगी और आप अपने को कमफर्टिबल मैसूस करने लगेंगे आपका माइनस डिजीज भी खत्म हो जाएगा फिर साथियों एक सिम्टम आता है मिनियस डिजीज में कि आपके मिनियस डिजीज है कान आपके ब्लॉक है पार्चिल हेरिंग लॉस है और आप जरा भी हिले तो आपको चक्कर आने लगा अगर यह एस्तेटी हो मिनियस डिजीज में कि आपको वाटाइगो हो जरा सा भी हिलने पार और मिनियस डिजीज साथ में हो तो उसको ठीक करने की होमिपेछी में बहुत कारकरदावा थूजा ऊक्षिडेंट ऐलिस है आप थू बहुत इंपर्टेंट दवा आती है बहुत इंपर्टेंट इस सिटी आती हो हुए पर्ती में कि आपके कान बिल्कुल बंद हो गया आप इस टेचेंटी ब्लॉक हो गया यहां इन्यस डिजीज का सबसे बड़ा रीजन भी होता है तो लाइक वाइस को ठीक करने की भी बहुत हैं कालीमुराटिकम कालीमुराटिकम 30 पावर में आप दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपके कान बंद हुआ है आवास सुनना बंद हो गई है कान में भारी पन है वहां भी खतम हो गया और आपका मैनेस टीजीज भी ठीक होने लगा फिर स्थिति हो तो इसकी भी होंगों पैथी में बहुत कारगर दबाए और दबा का नाम है को कुलस इंडिकस अगर आपके जरा भी वाटाई को आ रहा है और आपको मिनियस टीजीज है और जरा साहिलने पर भी चक्कर आ रहा है तो आपको कुलस दो सो पावर में दो दो पून दि और आपको हिसिंग टाइप हिस जैसी आवादें आने लगी सरसरहाट वाली आवादें आने लगी अगर वहाय स्थिति है तो पैथी में उसको ठीक करने की बहुत कारगर दबा और दबा का नाम है सालीशिया आप सालीशिया थर्टी दो दो गून दिन में तीन बार उसे स्थिति को ठीक करने की और मीनियर्स डिजीज को ठीक करने की बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है आप बैलेडोना दो सो दो दो गून दिन में तीन बार उसे स्थिति में ले सकते हैं कि जब आपको मीनियर्स डिजीज हो और लगता हो कि पूरा खून का जो दोरान है वो सर की तरफ आ रहा है और हट की तरफ आ रहा है और पैल्पेटेशन और थ्रॉबिंग हट में आपके चक्कर आ रहे हैं और आपको ब्योशी फेंट होने तक हालता की तो यह ब्योशी की सिति अगर आपके सामने आ जाए माइनस डिजीज में और आपको चक्कर बहुत आ रहे हो तो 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 ठीक करने की होगा प्यति बहुत का रग्धा दवाद छुरस है फौस्फोरस वानियम क ठेंडी चीजें बहुत पसंद हूँ, तो drug of the choice हो से इस्टिती में उन सिम्टम्स पे आपकी माइनस डिजीज की फॉस्फोरस है, आप यहाँ दबा लेकि अपने को लाप पा सकते हैं, फॉस्फोरस के मरीज को अंदूरी रूप से जलन भी बहुत होती, बर्णिंग भी बहुत होती है, यहाँ सिम्टम है, तो आप फॉस्फोरस का सेवन करें, आपके माइनस डिजीज के ठीक होने में सपोर्ट मिलेगी, और बहुत जल्दी वहाँ ठीक हो जाएगा, फिर साथे कि सिती आती है मिनियर्स ठीजिज में कि आप सुभा उठे और चक्कर आने लगे और लगा आगे की तरफ गिर जाएंगे अगर यह सिती हो साथियों कि आप सुभा उठे और आपको चक्कर आने लगे और आपको लगे आप आगे की तरफ गिर जाएंगे तो उससे सिती को ठीक करने की हुमियोपेती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है ग्रिफाइटिस आप ग्रिफाइटिस 30 दो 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 गून दिन में तीन बार ले लें आपका यहाँ जो सुबह के उठके आगे की तरफ चक्कर आके गितना यहाँ खतम हो जाएगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे यह साथियों कोई दवाएं थी मैनियस डिजीज के विशे में जो की पार्शल हेरिंग लॉइस चक्कर और कान में आवाजें आने का बहुत बड़ा कारण है हमने प्यास करा है कि यह तीनों सिंटम्स मैनियस डिजीज के इस वीडियो में कवर कर लें आपको कुछ जानकारी दे दे आपको कहना चाहेंगे साथियों यहाँ जानकारी तक ही इस बात को सीमित रखें कोई भी दवा कुसलती की सक्से पूश के ले यह अपने समझ अपने मन से दवा ना ले कि इससे आपको कभी नुकसान भी हो सकता है अगर आपके मन में साथियों कोई क्वरी हो तो आप नोटिफिक्शन पैनल में अपने कुश्चिन को लिख सकते हैं अगर आपको आपके करिब लाने का प्रयास अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक करिए गा शेयर करिएगा अपने चैनल को आपने मैं उमीद करता हूं अपने सब्सक्राइब करा होगा और ना करा हो तो कर दीचेगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके यूँ ही सबसे नया वीडियो प्राथ करते रहिएगा आपका साथ यूँ हम पर वरोसा करने के लिए साथ देने के लिए वक्त हम पर देने के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद झालबंगर साथ आपका साथ प्रग्जल प्रग्याम प्रग्याम